पेपर फ्राइ चिकन को स्टार्टर के लिए बनाए जाता है, आज हम ये रेसिपी को थोड़े अलग स्टाइल में बनाएंगे, तो हम बनाएंगे पेपर फ्राइ चिकन की बहुत ही टेस्टी ग्रेवी, तो ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने एक किलो चिकन ले हूँ, चिकन और चिकन को मेरिनेट करना है तो एक चममच इसमें डालते हैं काली मिर्चो का पाउडर सुय शॉस इसमें डालेंगे तीन चममच, इसे बहुत अच्छा कलर आ जाएगा चिकन के उपर नमक चिकन के हिसाब का एड़ कर लेते हैं और आधे नीम्बू का रस इसमें निचोड़ देंगे चिकन को मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ चिकन बोंस के साथ है इसलिए मैं इसे मेरिनेट कर रही हूँ एक घंटे के लिए चिकन जब मेरिनेट हो जाए तब इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच कॉनफलार कॉनफलार को चिकन के उपर कोट कर लेना है अब चिकन को हमें पकाना है तो पान में लेंगे दो बड़े चमच तेल चिकन के सारे पीसेज यहाँ पर रख लेते हैं Flame को हमें High कर लेना है और High Flame पर हम chicken को पकाएंगे. Chicken पर अच्छा सा Golden कलर आ जाए एक तरफ पिर हमें से पलट लेते हैं और दूसरी तरफ से भी अच्छा सा Golden कलर आने तक हमें पकाना है. तो करीब 3-4 मिनिट के लिए इसे अलट पलट करते हुए हाई फ्लेम पर पकाएंगे, फिर हम धक्कर लगा देते हैं और फ्लेम को एक दम लो कर लेंगे, लो फ्लेम पर हम चिकन को 10 मिनिट के लिए इसी तरह से पकने के लिए छोड़ देते हैं, चिकन पक रहा है तब तक हम ग्रेवी के लिए मसाला बनाते हैं तो पैन को मैंने मीडियम फ्लेम पर रख लिया है इसमें मैं डाल रहे हूं डेड़ बड़ा चम्मच काली मिर्च डेड़ बड़ा चम्मच इसमें डालना है जीरा एक चम्मच डालेंगे सॉफ चार हरी लाइची है चार है लॉंग और दो ह लाल मिर्च भी ले ले लेते हैं यह मसालों को मीडियम फ्लेम पर हमें सेक लेना है चलाते हुए हम सेकेंगे अच्छा सा इस पर डाग गोल्डन कलर आ जाए तब तक हम इसे सेक लेते हैं आप देख सकते हैं मसालों का कलर डाग हो गया है इन मसालों का चिकन के उपर बहुत फ्लेम को हाई कर लेंगे और चिकन का सारा पानी सुखा लेते हैं। पानी सूख जाए, इसके बाद फ्लेम को बंद कर देंगे और इसी तरह से चिकन को छोड़ देते हैं पैन में। अब ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं, इसके लिए तीन बड़े चमबच तेल लेना है तेल में डालना है बारिक चॉप की हुई दो मीडियम साइस की प्याज प्याज को फ्राइ करेंगे और अच्छा साइस पर गोल्डन कलर आ जाने देंगे फिर इसमें डालेंगे दो चमबच अद्रकलैसन का पेस्ट भून लेते हैं अद्रकलैसन को तेल सेपरेट होने तक अब तमाटर रेने लिया है मीडियम साइस का इसे बारिक चॉप करके डालेंगे टमाटर को मीडियम फ्लेम पर पकाना है टमाटर अच्छे मुलायम हो जाए और इसका पानी सूपने लगे इसके बाद हमें इसमें फ्राइ किया हुआ चिकन डाल देना है चिकन को पहले मिक्स कर लेते हैं सारी चीजों के साथ फिर इसमें डालेंगे आधा चमच हल्दी का पाउडर और एक चमच डालना है धनिया का पाउडर फ्लीम को मीरियम ही रखेंगे फिर से चिकन को सारी चीजों के साथ मिक्स कर लेते हैं पेपर फ्राइ चिकन का मसाला जो हमने दरदरा सा पीस के रखा है ये अब डाल देना है मसाला डालने के बाद चिकन के साथ इसे मिक्स करते हुए भून लेंगे तो दो मिनट के लिए चिकन को मैंने सारे मसालों के साथ भून लिया है अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ करीब एक कप और थोड़ा सा नमक भी डाल देते हैं मसालों के हिसाब का कॉन फ्लार की कोटिंग है चिकन के उपर तो ग्रेवी बहुत ही गाढ़ी बनकर रेडी होगी तो ढग देंगे अब चिकन को मसालों के साथ पकने के लिए 10 मिनट के लिए इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर पका लेते हैं और चिकन सॉफ्ट हो जाए अच्छी तरह से ग्रेवी में इसके बाद धकन हटा लेंगे अब धकन हटाने के बाद थोड़े से बारिक चॉप की हुए धन्या के पत्ते डालते हैं तीन से चार साबू थरी मिर्चे डाल देंगे मीडियम फ्लेम पर सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे फ्लेम को बंद कर देंगे अब आप देख सकते हैं काफी थिक गाढ़ी सी ये ग्रेवी बनकर रेडी हुई है आप इस मसालेदार काली बिर्च चिकन की ग्रेवी को रोटी या पराठों के साथ सर्फ कर लीजिए या फिर आप इसका पानी ड्राइ करके पेपर फ्राय चिकन स्टार्टर की रेसिपी की तरह भी सर्फ कर सकते हैं